तो हेलो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों के पास भी Axis card या फिर फ्लिपकार्ट axis card हो या फिर एक्सिस बैंक का कोई भी क्रेडिट कार्ड है और उसको आप लोग सही से यूज कर रहे हो, टाइम पे रिपेमेंट भी कर रहे हो, लेकिन आपका अगर लिमिट इंक्रीज नहीं हो रहा है तो इस video में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। अगर आप लोग इसका लिमिट इंक्रीज करना चाहते हो तो किस तरीके से कर सकते हो, नया प्रोसेस क्या होने वाला है, सारा कुछ आज के इस video में जानने वाले हैं। तो video में लास्ट तक बने रहिएगा और जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ आपको बेल आइकन को कर देना है प्रेस। इन फ्यूचर कोई भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप लोग वीडियो को सबसे पहले देख पाओगे। अभी आपको सबसे पहले तो एक काम करना है, करना क्या है, आपको आ जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है एक्सिस। एक्सिस मोबाइल आप लोग जैसे ही सर्च करोगे, सॉरी यहाँ पे गलत हो गया, इसको हम लोग सही कर ले रहे हैं। एक्सिस मोबाइल आप लोगों को यहाँ पे सर्च कर लेना है और जैसे ही आप लोग एक्सिस मोबाइल सर्च करोगे यहाँ पे देख रहे हो एक्सिस का आ रहा है, कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अगर आपने इंस्टॉल कर रखा होगा तो सही है, अगर नहीं इंस्टॉल कर रखा है तो इसको इंस्टॉल कर लेना। अगर इंस्टॉल कर रखा और अपडेट आया हुआ है तो सबसे पहले आपको अपडेट कर लेना है, उसके बाद ही आगे का प्रोसेस करना है। क्योंकि यहाँ पे देख रहे हो मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर रखा है। अब मैं इसको यहाँ से कर लेता हूँ ओपन। ओपन करोगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, इस पे कर दोगे टैप। जैसे ही टैप करोगे लोडिंग लेगा। अब आपका इसका लॉक यहाँ से ओपन कर लेना है। अब जैसे ही लॉक को करते हो ओपन, कुछ इस तरीके से ये लोडिंग लेगा और आपका यहाँ पे ऐप ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको कार्ड का डिटेल शो कर देगा और यहाँ पे जो लास्ट रिपेमेंट किया है, बिल ड्यू, सारा कुछ आप लोग यहाँ पे देख पाओगे। लेकिन आप लोग यहाँ पे देख रहे हो मेरे में लिमिट इंक्रीज का यहाँ कोई ऑप्शन नहीं है, फिर भी मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ लिमिट इंक्रीज कैसे कर सकते हो। तो अगर आपका इस एप्लीकेशन में मिल जाता है ऑप्शन तो ठीक है, नहीं मिलता है, अगर नहीं मिलता या फिर मिलता भी है तब भी आपको एक काम जरूर से करना है। करना क्या है, फ्लिपकार्ट को अपडेट करना है। फ्लिपकार्ट एक्सिस है तभी आपको करना है, फ्लिपकार्ट एक्सिस नहीं है, अगर आपका सिर्फ एक्सिस का कार्ड है तो आप लोग एक्सिस मोबाइल को ही अपडेट करोगे। अब यहाँ से इसको कर लोगे ओपन। जैसे ही ओपन करोगे कुछ इस तरीके से ये ओपन होगा। अब यहाँ पे देख रहे हो अकाउंट का ऑप्शन आपको नीचे देखने को मिलेगा यहाँ पे, तो इस पे कर दोगे टैप। अब जैसे ही टैप करोगे यहाँ पे देख रहे हो फ्लिपकार्ट Axis Credit Card का ऑप्शन आ रहा है तीसरे नंबर पे। अब इस पे आपको कर देना है टैप। जैसे ही टैप करोगे अब आपके पास एक ओटीपी आएगा, तो थोड़ा सा वेट करना है। जैसे ही ओटीपी आएगा यहाँ से वेरीफाई हो जाएगा, ये ऑटोमेटिकली ले लेगा, तो थोड़ा सा कर लेंगे वेट। अब जैसे ही वेट करोगे यहाँ से ये हो चुका है। अब यहाँ से वेरीफाई वाले ऑप्शन पे टैप कर देते हैं। अब जैसे ही यहाँ पे टैप करते हो यहाँ पे देख रहे हो इंक्रीज योर क्रेडिट लिमिट, यहाँ ऑप्शन हमें शो कर रहा है, लेकिन एक्सिस मोबाइल जो एप्लीकेशन है वहाँ पे नहीं कर रहा है। तो वहाँ पे भी कर रहा है, लेकिन आपको दिक्कत क्या हो रहा है, वहाँ आपको करने नहीं आ रहा है। कैसे करोगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से भी आप लोग कर सकते हो इंक्रीज लिमिट पे क्लिक करके, या फिर आप लोग वहाँ से करना चाहते हो तो वहाँ से भी कर सकते हो। वहाँ से कैसे करना है वो मैं आपको सबसे पहले दिखा दे रहा हूँ। तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको फिर से एक्सिस मोबाइल वाले ऐप में आ जाना है और यहाँ आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा कंट्रोल सेंटर, इस पे कर दोगे टैप। अब जैसे ही टैप करोगे यहाँ काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे डोमेस्टिक यूज हो गया, इंटरनेशनल यूज हो गया, ब्लॉक एंड रिप्लेस हो गया, एक्टिव ई स्टेटमेंट हो गया, पिन आप लोग सेट कर सकते हो और यहाँ पे और भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेकिन आपको इतना कुछ नहीं करना है, करना क्या है, डोमेस्टिक यूज वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब जैसे ही टैप करोगे अब यहाँ पे देखोगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको इसको नीचे की तरफ स्लाइड कर देना है। अब यहाँ पे देखोगे इंक्रीज your limit, यहाँ ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो इस पे कर देना है टैप। अब जैसे ही टैप करते हो यहाँ पे देख रहे हो you are eligible for a credit limit increase, यहाँ फोर्टी थाउजेंड तक हमें मिलने वाला है और ये सिक्सटीन मार्च के पहले हमें कर लेना है एक्टिव, तभी ये हो पाएगा। तो अब करेंगे क्या, यहाँ से एग्री वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। अब जैसे ही टैप करोगे थोड़ा सा आपको यहाँ वेट कर लेना है। अब यहाँ आपको एम पिन डाल देना है, जो एम पिन आपने बनाया होगा वो आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। तो अगर आपका एक्सिस का कार्ड है तो आप लोग यहाँ से कर सकते हो, अगर आपका फ्लिपकार्ट एक्सिस है तो यहाँ से करना ज़्यादा बेस्ट होने वाला है। तो आप क्या करेंगे, इंक्रीज लिमिट वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। अब जैसे ही टैप करेंगे यहाँ होम पेज आ जाएगा। अब यहाँ वैलिड फॉर सिक्सटीन मार्च आ रहा है, यानी कि यहाँ मार्च 16 मार्च के पहले हमें कर लेना है। इंक्रीज माई लिमिट वाले ऑप्शन पे यहाँ टैप करोगे, एम पिन यहाँ आपको डालने का जरूरत नहीं है, आपके पास एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप लोग वेरीफाई करोगे और आपका इंस्टेंट ही हो जाएगा। आप थोड़ा सा वेट करेंगे, ओटीपी आने देंगे। अब यहाँ पे देख रहे हो ओटीपी हमारा ऑलरेडी आ चुका है, तो इस पर टैप करेंगे और वेरीफाई वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। पर यहाँ पे देख रहे हो हमारा ओटीपी गलत हो रहा है, तो हमें करना क्या होगा, यहाँ से सबसे पहले फिर से बैक कर लेंगे और थोड़ा सा आपको यहाँ और इंतजार कर लेना है। अब यहाँ पे देख रहे हो फिर से रिसेंड ओटीपी वाला ऑप्शन आ चुका है, तो इस पर आपको कर देना है टैप। अब जो नया ओटीपी आएगा वो आपको यहाँ पे फिल करना है। थोड़ा सा वेट करोगे, ओटीपी का आपको इंतजार कर लेना है। यहाँ पे देख रहे हो 24 सेकेंड आ रहा है, तो थोड़ा सा वेट करेंगे और जैसे ही ओटीपी आता है हमें इसको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पे देख रहे हो हमारा ओटीपी आ चुका है। ओटीपी आने के बाद अब आपको इसको फिल कर देना है। अब जैसे ही ओटीपी फिल करोगे, वेरीफाई वाले ऑप्शन पे टैप करोगे, अब आपको थोड़ा सा वेट करना और यहाँ पे देख रहे हो your new credit limit is forty thousand, increase limit will be reflect across channel within twenty four hours, मतलब 24 घंटे के अंदर ये एक्टिव हो जाएगा। लेकिन यहाँ 24 घंटा आपका लिखा आ जाएगा, लेकिन अभी आप लोग देखोगे तो इंस्टेंट ही आपका इंक्रीज कर दिया जाएगा।
अब यहाँ पे देख रहे हो टोटल आउटस्टैंडिंग यहाँ पे दिखा रहा है और साथ ही यहाँ पे दिखा रहा है जो अभी हमारा क्रेडिट लिमिट है फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे हो गया है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग फ्लिपकार्ट एक्सिस का और साथ ही साथ Axis Credit Card आपके पास है तो एक्सिस ऐप से आसानी से अपना लिमिट इंक्रीज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अभी के लिए वीडियो को यहीं करते हैं समाप्त। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में।